ये LuckysFirstLove का पार्ट नंबर नाइन है, सो लेट्स स्टार्ट इट। दूसरी तरफ ही उसे फोन करके बोलता है, मैं तुम्हें जैज ब्रॉक का पेंटिंग देना चाहता हूँ, क्या हम मिलकर बात कर सकते हैं? और वो मान जाता है। फिर याओकिंग बोलती है, तुम अब भी काम कर रहे हो? ह्यू पूछता है, तुम्हें कैसे पता चला कि उसे वो पेंटिंग पसंद है? वो बोलती है, अगर तुम लड़कियों के बारे में सोचना छोड़कर काम के बारे में सोचते तो तुम्हें और भी कुछ पता चलता। तुम्हारी एक्स गर्लफ्रेंड उसकी करंट गर्लफ्रेंड है, इसलिए उसने केस किया है। तुम्हें खुश होना चाहिए कि उसे अपनी गर्लफ्रेंड से ज़्यादा पेंटिंग पसंद है। ह्यू बोलता है, तुम घर कैसे जाओगी, क्या मैं तुम्हें छोड़ दूँ? वो बोलती है, मैं टैक्सी में चली जाऊंगी। फिर ह्यू क्लब जाता है और उसे वह सब कुछ बोरिंग लगता है, इसीलिए वो कुछ गिफ्ट खरीद कर लाता है और अपने दोस्तों को बोलता है, तुम अपनी पसंद की कार्टून का नाम बताओ, अगर मुझे वो पसंद आया तो तुम इनमें से कुछ भी ले सकते हो। फिर वो लोग कार्टून के नाम बताते हैं और ह्यू उन्हें गिफ्ट दे देता है। दूसरी तरफ ह्यू उसे रोज फ्लावर भेजता है और सिया के वो सब अपने ऑफिस में रखता है, इसलिए उसे एलर्जी हो जाता है। फिर जूही उसे बोलती है, मिस्टर ह्यू पाँच दिनों से फ्लावर भेज रहे हैं, मुझे लगता है वो सीरियस है। तभी सिया के फ़ोन कर कर उसे आने के लिए बोलता है और जूही बोलती है, बॉस तुम्हें दस मिनट भी रेस्ट करने नहीं देते। एमे बोलती है, बॉस खुद को टॉर्चर कर रहे हैं जिससे वो तुमसे काम करा पाए और तुम कुछ बोल भी ना पाओ। जूही बोलती है, तुमने कही थी कि मिस्टर ह्यू कुछ दिनों बाद ये सब बंद कर देंगे। सिंगवन बोलती है, अगर बॉस ने मुझे उन्हें इग्नोर करने के लिए नहीं बोला होता तो मैं सारे फ्लावर उनके कंपनी में फेंकाती। फिर वो काम करने के लिए चली जाती है। दूसरी तरफ ह्यू कॉमिक बुक पढ़ने जाता है और बुक के साथ सेल्फी लेकर सिंगविन को भेजता है। फिर वो सिंगविन से मिलने ऑफिस जाता है और देखता है सब फ्लावर सियाके के ऑफिस में है। और सिंगविन बोलती है, आप ठीक समय आए हैं, हम काम के बारे में बात कर रहे थे, आप काम कब खत्म करेंगे? ह्यू बोलता है, जब मेरा मूड अच्छा होगा मैं तब काम करूँगा। और मेरा भेजा हुआ फ्लावर एक लड़के के रूम में देखकर मेरा मूड खराब हो गया है। सिया के सिंगविन को जाने के लिए बोलता है और ह्यू उसे रोककर बोलता है, वो तुम्हारा लकी चार्म है, इसलिए उसे प्यार करने की कोई फ्रीडम नहीं है। हमारे बीच जो कुछ भी हो इसके लिए मुझे पहले तुमसे पूछना होगा। सिया के बोलता है, अगर तुम्हें मेरे एम्प्लॉय से कुछ काम है तो मुझसे पूछना होगा। और ह्यू बोलता है, तो हम लोग खाने के लिए जा सकते हैं, अगर तुम राजी नहीं हुए तो मैं सोचूंगा कि तुम इसे पसंद करते हो। इसलिए सिया के सिंगविन को बोलता है, उसके साथ जाओ जिससे वो काम जल्दी खत्म करे। और ह्यू उसे ले जाता है। रेस्टोरेंट में ह्यू उसे पूछता है, तुम क्या खाओगी? वो बोलती है, मुझे एक मीटिंग पे जाना है, इसलिए जो भी जल्दी हो और सस्ता हो। फिर ह्यू बोलता है, मैं तुम्हें सच में पसंद करता हूँ, तुम वो पहली लड़की हो जिसे देखकर मुझे लगा कि मुझे शादी कर लेना चाहिए। सिंगविन बोलती है, आपको पहले अपना काम खत्म करना चाहिए। और सियाके उनकी बातें सुन रहा था। फिर ह्यू उसे फाइल भेजकर बोलता है, मैंने काम बहुत पहले ही खत्म कर लिया था। सिंगविन बोलती है, मैं सिर्फ कॉमिक बुक पढ़ती हूँ और ओवर टाइम करती हूँ, मैं बहुत बोरिंग हूँ, मैं आप जैसा नहीं हूँ। और ह्यू बोलता है, मैं तुम्हारे बारे में और भी जानना चाहता हूँ। तभी वेटर सियाके से ऑर्डर लेने आता है और सियाके उसे पैसे देकर एक काम करने के लिए बोलकर चला जाता है और ह्यू उसे जाते हुए देख लेता है। फिर ह्यू बिल मांगता है और सिंगविन बोलती है, मैं पे करूंगी।
ह्यू बोलता है, मैं एक लड़की से कैसे बिल पे कर सकता हूँ? सिंगविन बोलती है, बॉस ने मुझे आपका ख्याल रखने के लिए बोला है। ह्यू बोलता है, लेकिन ये हम लोगों का प्राइवेट मैटर है। और वेटर आकर बोलता है, मिस सुसन ने आपका बिल पे कर दिया है और कही है कि मैं तुमसे नहीं मिलने आई, लेकिन मैं चाहूँगी कि तुम और तुम्हारी ट्वेंटी नाइन्थ गर्लफ्रेंड खुशी से डिनर करो और मेरे घर पर तुम्हारा भूला हुआ अंडरवेयर है, वो ले जाना। और सिंगविन वो सुनकर हंसने लगती है। फिर सिया के ऑफ़िस आकर उस लकी कैट में कॉइन डालकर बोलता है, मुझे तुम्हारी मालकिन की ख्याल रखने में मदद करना। फिर ह्यू रोज ऑफ़िस में सिंगविन से मिलने आता है, लेकिन सियाके उसे रोज मीटिंग के लिए बाहर ले जाता है। फिर मीटिंग में ह्यू सियाके को मैसेज करता है, इसलिए वो मीटिंग में ध्यान नहीं दे पाता। इसलिए सिंगविन बोलती है, क्या हम दस मिनट के लिए रेस्ट कर सकते हैं? सियाके बोलता है हाँ और सभी रेस्ट करने के लिए चले जाते हैं। और सिंगविन सियाके को पूछती है, क्या आप कॉफ़ी पियेंगे? सियाके बोलता है, क्या ह्यू ने तुम्हें फ़ोन किया था? सिंगविन बोलती है, किया था, लेकिन मैंने नहीं उठाया। लेकिन आप गलत थे, बहुत दिन हो गया है, लेकिन उन्होंने फिर भी ये सब नहीं छोड़ा। सियाके बोलते हैं, क्या तुम उसकी गर्लफ्रेंड बनना चाहती हो? सिंगविन बोलते हैं, नहीं, उनकी पहले ही ट्वेंटी एट्थ एक्स गर्लफ्रेंड है। अगर उन्होंने छः महीने तक एक रिलेशनशिप चलाया है तो इतनी सारी गर्लफ्रेंड बनाने में उन्हें चौदह साल लगा है। सियाके बोलता है, वो एक लड़की के साथ सिर्फ़ तीन दिन रहता है। सिंगविन बोलती है, लेकिन मेरे साथ ये सब करते हुए उन्हें तीन दिन से ज़्यादा हो गया है। सियाके बोलता है, अगर ये प्रोजेक्ट खत्म होने में लेट हुआ तो तुम्हारी जॉब चली जाएगी। इसीलिए सिंगविन चुपचाप बैठ जाती है। दूसरे दिन सुबह ह्यू सिंगविन को फ़ोन कर बोलता है, आज मेरा क्लाइंट के साथ मीटिंग है, लेकिन मैं मेरा नोटबुक गलती से तुम्हारी कंपनी में छोड़ गया और आज कंपनी बंद है। क्या तुम यहाँ आकर अपने कार से दरवाज़ा खोल दोगी? मैं अभी कंपनी के सामने खड़ा हूँ। इसीलिए सिंगविन जल्दी से वहाँ जाती है और ह्यू बोलता है, वीकेंड में कोई भी मीटिंग नहीं होता। इसीलिए सिंगविन गुस्सा करके जाने लगती है और ह्यू उसे बोलता है, तुम्हें गेम की डेटिंग कॉन्सेप्ट के लिए कुछ आइडिया चाहिए ना? मैंने एक फ़ेमस इटालियन मास्टर से पिज़्ज़ा बनाना सीखने के लिए अपॉइंटमेंट लिया है। एक हैंडसम लड़के के साथ पिज़्ज़ा बनाना, क्या ये रोमांटिक नहीं है? तुम इसे अपने गेम में यूज़ कर सकती हो। इसीलिए सिंगविन उसके साथ चली जाती है। दूसरी तरफ़ वो सेनकिन के शॉप में उससे मिलने जाता है और बोलता है, क्या तुम कहीं जा रही हो? सेनकिन बोलती है, मैं कस्टमर से मिलने जा रही हूँ। वो पूछता है, साउसी कहाँ है? सेनकिन बोलती है, सिया के उसे ले गया है। क्या तुम अब भी उसे दोष देते हो? वो बोलता है, चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। दूसरी तरफ़ सिंगविन ह्यू के साथ पिज्जा बनाना सीख रही थी। तभी सिया के भी साउसी को वह पिज्जा खिलाने ले आता है और उन दोनों को एक साथ देख लेता है। फिर वो सिंगविन को चुपके से वहाँ से ले जाता है और बोलता है, तुमने तो बोली थी तुम उसकी गर्लफ्रेंड नहीं बनोगी, तो तुम यहाँ क्या कर रही हो? सिंगविन बोलती है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं यहाँ गेम के लिए आइडिया ढूँढने आई हूँ। ये ऑनलाइन में सेकंड पॉपुलर रेस्टोरेंट है, मैं यहाँ का अपॉइंटमेंट कभी नहीं ले पाती। तभी साउसी आकर बोलता है, हम भाग क्यों रहे हैं? हमने अभी भी पिज्ज़ा का ऑर्डर भी नहीं दिया। सिया के पूछता है तो नंबर वन रेस्टोरेंट कौन सा है? और वो उन्हें वहाँ ले जाता है और वहाँ का मालिक सोचता है साउसी उनका लड़का है, इसलिए बोलता है ये जगह बहुत सुंदर है, आप खाने के बाद अपने बच्चे के साथ घूम सकते हैं।
इसीलिए सिंगविन सच बोलने जाती है, लेकिन सिया के उसे रोककर बोलता है, मेरी वाइफ हमेशा यहाँ का खाना खाना चाहती थी और मुझे आज ही टाइम मिला, इसलिए सॉरी कि मैंने आपको परेशान किया। वो बोलता है, तुम लोग बहुत स्वीट हो, और वो उन्हें अंदर ले जाता है। फिर सिंगविन बोलती है, यहाँ का अपॉइंटमेंट पाना बहुत मुश्किल है। सिया के बोलता है, तुम गेम के लिए ये सब अच्छे से लिख लेना। सिंगविन बोलती है, आपने क्यों बोला कि हम लोग कपल है? सिया के बोलता है, गेम के लिए वैसा फील लाने के लिए। फिर सिया के अंदर चला जाता है और सिंगविन वहाँ की फ़ोटो खींचती है। फिर वो लोग वहाँ का खाना खाते हैं और उन्हें वो बहुत पसंद आता है। फिर सिया के उसे घर छोड़ देता है और बोलता है, मैं ह्यू से भी ज़्यादा लोगों को जानता हूँ, इसलिए अगर कुछ ज़रूरत हो तो मुझे पूछना। फिर वो साउसी को घर छोड़ने जाता है और देखता है लिंगसन सेनकिन को छोड़ने आया है और वो उसे जाकर मारता है और बोलता है, मैंने बोला था फिर कभी मेरे सामने मत आना। वो बोलता है, अगर तुम मुझे मार भी डालोगे तो भी मैं उन्हें छोड़कर नहीं जाऊँगा। फिर सियाके उसे मारने जाता है और सेनकिन उसे रोककर बोलती है, मैंने इतने साल सोची कि वो मुझे छोड़कर क्यों गया था? क्या तुमने और ग्रैंडमा ने उसे चले जाने के लिए फोर्स किया था? सियाके बोलते हैं, तुम्हें लगता है हम तुम्हारे साथ कुछ बुरा करेंगे? सेनकिन बोलती है, तुम लोगों ने नहीं किया? तुम लोग हमारे शादी के खिलाफ थे। क्या कार एक्सीडेंट भी तुम्हारा प्लान था? सियाके बोलता है, क्या तुम पागल हो गई हो? तभी साउसी आकर उन्हें जगह के लिए मना करता है और उसे बोलता है, डैड आपके मुँह से खून निकल रहा है। और ये सुनकर सियाके वहाँ से गुस्सा होकर चला जाता है। सेनकिन भी साउसी को लेकर घर चली जाती है। फिर वो साउसी को सुला देती है और वो उसे फ़ोन कर कर बात करने के लिए बुलाता है। फिर सेनकिन उससे बात करने के लिए जाती है और वो बोलता है, मुझे पता है तुम हमेशा से सच जाना चाहती थी। सेनकिन बोलते भूल जाओ, इसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं है। वो बोलता है, तुम लोग मेरी फैमिली हो, क्या मैं तुम लोगों के साथ रह सकता हूँ? सेनकिन उसे घर जाने के लिए बोलकर चली जाती है। दूसरी तरफ़ सिया के घर जाता है और देखता है ह्यू उसके घर पे है और बोलता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ह्यू बोलता है, मैं सुसन से अपना अंडरवेयर लेने आया हूँ। सिया के बोलता है, मैं मज़ा करने के मूड में नहीं हूँ। ह्यू बोलता है, क्या हुआ है? वो बोलता है, सेनकिन का एक हस्बैंड वापस आ गया है और साउसी भी उससे डैड बोलता है। ह्यू बोलता है, सेनकिन स्मार्ट है, तुम्हें उस पर विश्वास करना चाहिए, ये सब भूल जाओ। क्या तुम सिंगविन को पसंद करते हो? अगर नहीं तो तुम मुझे उससे मिलने क्यों नहीं देते? वो बोलता है, मैं नहीं चाहता कि फिर से कोई उसे दुख दे। ह्यू बोलता है, मैं इस बार सीरियस हूँ, अगर तुम उसे पसंद करते हो तो तुम्हें मुझसे उसके लिए लड़ना पड़ेगा, और अगर नहीं तो हमारे खुशी के बीच में मत आओ। और ह्यू वहाँ से चला जाता है। फिर दूसरे दिन ऑफ़िस में जुई सिंगविन को बोलती है, बॉस आज बहुत गुस्से में है। तभी ह्यू आकर उसे गुड मॉर्निंग बोलता है और सिंगविन बोलती है, क्या तुम्हारे कंपनी के लोगों को कोई काम नहीं है? ह्यू बोलता है, मेरे जैसे टैलेंटेड लोगों के पास बहुत टाइम है। तभी याओकिंग आकर सियागे से मिलने जाती है, उसे उसकी पसंद की कॉफ़ी देती है। सियाके एमी को उसे प्रोजेक्ट के सारे मेंबर से मिलाने के लिए बोलता है और उसका एक मीटिंग है बोलकर चला जाता है। फिर एमी उसे सिंगविन से मिलाती है और बोलती है, ये मिस्टर ह्यू के साथ हमारी मदद करेंगी। सिंगविन बोलती है, क्या इस प्रोजेक्ट के बारे में सारी बात मैं आपसे कर सकती हूँ? ह्यू बोलता है, क्या तुम मुझे हटाना चाहती हो? इस प्रोजेक्ट के लिए तुम्हें मेरे पास ही आना पड़ेगा। फिर वो सिंगविन के टेबल पे वही लकी कैट देखती है जो सियाके ने खरीदा था और बोलती है, ये लकी कैट बहुत क्यूट है। फिर सिंगविन उसे उठाती है और देखती है उसमें एक कॉइन है। सिंगविन बोलती है, मैंने तो इसमें कॉइन नहीं डाली थी। और याओ किंग को बुरा लगता है।
फिर बाद में ह्यू सिंगविन से बात करने आता है और सिंगविन बोलती है, बॉस ने बोला है आपसे टीना मेरी तरफ से आपसे बात करेगी, आप उससे जाकर काम की बात कर सकते हैं। फिर सिंगविन शॉपिंग करने जाती है और रास्ते में गेम शॉप देखकर वहाँ गेम खेलने चली जाती है। फिर वो वहाँ साउसी को देखकर बोलती है, तुम यहाँ अकेले क्या कर रहे हो? साउसी बोलता है, मेरे मॉम डैड मुझे यहाँ बैठा कर सामान खरीदने के लिए गए हैं, वो जल्दी चले आएंगे। सिंगविन बोलती है, तुम्हारे डैड? साउसी बोलता है, वो वापस आ गए हैं और कल उन्होंने और सियाके ने झगड़ा किया था। सिंगविन बोलती है, इसीलिए वो गुस्सा है। सिंगविन उसे बोलती है, क्या तुम खुश हो कि तुम्हारे डैड वापस आ गए हैं? साउसी बोलता है, हाँ, अब मेरे दोस्त मुझे कुछ नहीं बोलते, लेकिन सुनान उनसे ज्यादा अच्छा है। फिर वो लोग गेम खेलने जाते हैं और सिंगविन एक टॉय निकल पाती है और साउसी को दे देती है। साउसी बोलता है, मेरे मॉम इस गेम में अच्छे नहीं है, इसीलिए जब से सुनान ने आना बंद कर दिया है तब से मुझे इस गेम में कुछ नहीं मिला। सिंगविन उससे पूछती है, क्या सुनान को पता है कि तुम्हारे डैड वापस आ गए हैं? साउसी बोलता है, मैंने उनको बताया था। तभी सेनकिन वापस आती है और साउसी उसे बोलता है कि सिंगविन ने मुझे टॉय निकाल कर दिया। फिर वो साउसी को आइसक्रीम देता है और साउसी बोलता है, मुझे चॉकलेट पसंद है। वो बोलता है, मैं तुम्हें बाद में वो दूंगा। फिर वो सिंगविन से पूछती है, तुम्हें कहाँ जाना है, क्या हम तुम्हें लिफ्ट दे? सिंगविन बोलती है, नहीं मैं चली जाऊंगी। फिर वो लोग चले जाते हैं। फिर सिया के मीटिंग में गुस्सा कर कर उन्हें जल्दी से काम करने के लिए बोलता है। फिर सिंगविन उसके पास जाती है और बोलती है, क्या मैं आपको कॉफी लाकर दूं? फिर वो उसे कॉफी लाकर देती है और सिया के पीकर बोलता है, ये बहुत मीठा है, क्या तुमने ये जानबूझकर किया है? सिंगविन बोलती है, नहीं, आप ठीक से नहीं खाते, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज्यादा चीनी मिला दिया जिससे आपको एनर्जी आए। मुझे पता है आप दुखी हैं, लेकिन आप इस कंपनी के बॉस हैं। आपके गुस्सा करने की वजह से सभी ओवर टाइम कर रहे हैं, आपको आपका गुस्सा काम पे नहीं निकालना चाहिए। सिया के बोलते हैं, तुम मुझे ये सब बताने वाली कौन हो? सिंगविन बोलती है, मैं आपके लिए चिंता करती हूँ, मैं रोज लकी कैट से आपके लिए प्रे करती हूँ। फिर सिया के उसे जाने के लिए बोलता है और वो चली जाती है। दूसरी तरफ साउसी खेल रहा था, तभी सुनन वहाँ आता है और साउसी उसे उसके साथ खेलने के लिए बोलता है और सेनकेन साउसी को घर जाने के लिए बोलती है। फिर वो सुनान को बोलती है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सुनान बोलता है, मैं तुम्हें देखने आया हूँ। और वो बोलता है, सेनकेन बहुत खूबसूरत है, इसलिए लड़के हमेशा उसका पीछा करते हैं। सुनान बोलता है, तुम इतने साल बाद वापस क्यों आए? तो सेनकेन उसे चले जाने के लिए बोलकर अंदर चली जाती है। फिर सुनान वहाँ रखा हुआ बुक लेकर चला जाता है और साउसी उसे बोलता है, क्या मैं सुनान के साथ वीडियो गेम खेल सकता हूँ? और वो साउसी को कपड़े चेंज करने के लिए बोलता है और सेनकेन खिड़की से उसे जाते हुए देखने लगती है। फिर वो उसके पास जाकर बोलता है, मुझे पता है तुम उसे अवॉइड करने के लिए मुझे यूज कर रही थी, तुम्हें समझना होगा कि तुम लोगों को मेरी जरूरत है। और सेनकेन उसे घर जाने के लिए बोलती है। वो बोलता है, अगर कोई भी जरूरत हो तो मुझे कॉल करना। If you like this video, please like and subscribe.